हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका RITU'S KITCHEN में। आज हम बनाएंगे सूजी का हलवा। ये हलवा बिल्कुल वैसा ही स्वाद का होगा जैसा हमें भंडारे में मिलता है। इसे बनाने के लिए मैंने एक मोटी तली का पैन लिया है और इसमें आधी कटोरी घी डालेंगे। घी जब मीडियम गर्म हो जाएगा तो इसमें एक कटोरी सूजी डालेंगे और लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए डेढ़ से दो मिनट तक सूजी को भूनेंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, जिस कटोरी से हमने घी लिया था उसी कटोरी की माप से हम सूजी लेंगे। घी जो हमने आधा बचा लिया है उसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, लगभग डेढ़ मिनट हो गया है। सूजी का कलर थोड़ा चेंज हो गया है और सूजी थोड़ा फूल भी गया है। अब इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालेंगे और वो है बेसन। हाँ फ्रेंड्स, इस सूजी में हम एक चम्मच बेसन डालेंगे। इससे हलवे का टेक्सचर और स्वाद कई गुना बढ़ जाएगा। इन्हें चार से पाँच मिनट के लिए और भूनेंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो गया है। सूजी में बढ़िया सा कलर आ गया है और सूजी से एक अच्छी सी महक आ रही है। सूजी से घी अलग हो गया है। अब इसमें डालेंगे थोड़े से काजू, बादाम और पिस्ता और इन्हें आधा मिनट के लिए भून लेंगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपने पसंद का कोई भी डाल सकते हैं। यहाँ पे आप किशमिश भी डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स भी सूजी के साथ फ्राई हो गया है। अब इनमें तीन कटोरी गर्म पानी डालेंगे। जिस कटोरी से सूजी लिया था उसी कटोरी से पानी लेंगे। एक कटोरी हमने सूजी लिया था, उसी कटोरी से हम तीन कटोरी पानी लेंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, पानी अच्छे गर्म होना चाहिए। यहाँ पर ठंडे पानी का इस्तेमाल हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। फ्लेवर के लिए इसमें थोड़े से केसर के धागे और कुटी हुई हरी इलायची को भी डाल देंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। सूजी ने सारा पानी पी लिया है। अब सूजी के बराबर एक कटोरी चीनी डालेंगे। एक कटोरी हमने सूजी लिया था और एक कटोरी ही चीनी का इस्तेमाल करेंगे। फ्रेंड्स, ये हलवा बहुत ही टेस्टी बनता है। आप एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा। अब इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, चीनी धीरे-धीरे पिघल रही है।
फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। फ्रेंड्स, ये देखिए चीनी अच्छे से पिघल गई है। अब जो हमने घी बचा के रखा था वो भी यहाँ पर यूज करेंगे। अब इसमें दो चम्मच और घी डालेंगे। फ्रेंड्स, हलवे में कच्चे घी का स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है। फ्रेंड्स, आप मेरे तरीके से ये सूजी का हलवा ज़रूर ट्राई करिएगा। ये हलवा आपको और आपके फैमिली को ज़रूर से पसंद आएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये सुपर टेस्टी हलवा बनकर तैयार है। आप इसे पूरी या पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। तो मिलती हूँ एक और नई मज़ेदार रेसिपी।